ओके दोस्तों, आज मंगा लिया भाई यहाँ पे सबसे सस्ता फोर जीबी वी रैम वाला graphic card. Yes भाई, graphic card तो बड़े देखे, बट ये चार जीबी का है और प्राइस जान के हैरान हो जाओ। क्या लगता है क्या सात हजार? अरे नहीं सर, पांच हजार? नहीं नहीं, चार हजार वो भी नहीं भाई, ये मात्र और मात्र थर्टी फाइव हंड्रेड से भी कम का मिल जाएगा। हाँ, चार जीबी का है भाई और लेटेस्ट भाई गेम्स वेम्स आज टेस्ट करने वाले, यकीनन भाई वीडियो हिला देने वाली है क्योंकि मैं टेस्ट कर चुका हूँ। G T A five sixty F P S मक्खन मक्खन लगा के, मतलब यार graphic card अगेन भाई इंसेन होने वाला है। लास्ट टाइम आपको यार दो महीने पहले हमने यार बात करी थी, दो जीबी का था वो। अब दो जीबी का जेब्रोनिक्स का लिया था, वो दो हज़ार के आसपास का था, उसकी भी आप आई बटन से वीडियो देखना, झकास थी भाई। वैसे आप लोग यार graphic card यूज कर रहे हो, बताना कमेंट में। बाकी देखो ये वाला तो सीन खतरनाक है क्योंकि सस्ता भी आता है। देखो परचेज वर्चेज कहाँ से कर सकते हो सब कुछ बताने वाला हूँ एकदम चीपेस्ट रेट से, इवन हम भी सोल्ड कर रहे हैं, समझ रहे हो, तो ये आपको बहुत ही सस्ते में मिल जाएगा। बाकी ये मैं इतना सस्ता सबसे पहली बात यार क्यों है, देखो एक तो यार ये D D R three memory वाला है, मतलब यार आप जो लेटेस्ट आप देखते हो ना टेन फिफ्टी टी आई ये सब आपने देखे होंगे चार जीबी वाले graphic card, वो डी डी आर फोर है, वो भी अच्छे हैं, वो भी आप सपोर्ट कर जाएगा आपके पीसी में, बट यार थोड़े महंगे रहते हैं। लाइक आपने देखा होगा दस हज़ार से तो स्टार्टिंग होते हैं काफी अच्छे वाले मॉडल, बट ये सब यार डी डी आर थ्री टाइप है। वैसे ये भी खतरनाक है अपनी जगह पे, बट चलो ये लोग यार अब ओल्ड हो गए मॉडल के हिसाब से, इसलिए सस्ते हैं। सेकेंडरी भाई मैंने इसको ऑफलाइन खरीदा है और यही मेरे को सबसे बढ़िया चीज लगती है, और आपको भी एकदम जो मिलेगा ना, आज आप अगर ऑनलाइन भी खरीदना चाहते हो तो ऑफलाइन प्राइस में वो करवा देंगे। बाकी चीज इतनी खतरनाक है, गेम्स वेम्स टेस्ट करेंगे, पर सबसे पहले इसको मैंने डब्बे से तो निकाल लिया, इसको पहले यार अनबॉक्स वनबॉक्स करते हैं, फिर गेमिंग टेस्ट पे आते हैं। ओके दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले भाई आज के स्पॉन्सरशिप की बात करें तो भाई इलस्टो एक खतरनाक भाई वीडियो एडिटर है। राइट नाउ यार completely free of cost available है। इवन भाई आप यार एक्सपोर्ट करोगे तो in that case no watermark is coming. Secondary भाई अनलिमिटेड आप फोर के एक्सपोर्ट कर सकते हो, सब कुछ भाई फ्री के अंदर। और हाँ, इसके अंदर भाई आपको बहुत बड़ी यार मीडिया लाइब्रेरी मिलती है, 122 मिलियन इमेजेस और भाई ये जो वीडियोस की रहती है, तो आप कुछ हद तक फ्री भी यूज कर सकते हो। बाकी इनका प्रीमियम भी अवेलेबल है, you can check out on the website, आपको मोर डिटेल्स मिल जाएगी। बाकी इसका ये इंटरफेस भी काफी सिंपल है। सबसे पहले मीडिया ऑप्शन मिलता है जहां से आप वीडियो अपनी यार डायरेक्टली यहाँ पे इंपोर्ट करा सकते हो। सेकेंडरी यहाँ पे नीचे आओगे स्टॉक इमेजेस, स्टॉक वाली इमेजेस, तो ये जिसपे ये आ रहा है ये प्रीमियम है और ये फ्री में, प्रीमियम भी काफी सही है। बाकी बाय एआई में आप जाओगे तो एआई जनरेटेड इमेज भी आप कर सकते हो। लाइक यहाँ ये देख सकते हो भाई डॉग इन समर करके एआई जनरेटेड मैंने इमेजेस बना ली, तो ये भी आप कर सकते हो। इवन आपको स्टॉक वीडियोस का, स्टॉक ऑडियो का पूरा ऑप्शन मिल जाता है, अनलिमिटेड बहुत सारे जैसा बताया। टेक्स्ट आप ऐड कर सकते हो मनपसंद यार। उसके अलावा स्टिकर का ऑप्शन है यार, sticker directly drag and drop करके वहां पे आप यार सेलिब्रेशन मचा सकते हो। बाकी ट्रांजिशन आपको बहुत मिल जाते हैं, थ्री डी टू डी अलग अलग टाइप के। फिल्टर्स का ऑप्शन है, अगेन भाई बहुत सारे फिल्टर्स इफेक्ट मिल जाते हैं आपको। इफेक्ट आप यार देख सकते हो, बेसिक हो गया, फ्रेम हो गया, या फिर अलग अलग जितनी भी चीजें हो। मास्किंग, यस यार मास्किंग इज आल्सो अवेलेबल है, तो मास्क कर सकते हो ऑब्जेक्ट्स को। बाकी दोस्तों डबल क्लिक ऑडियो पे करोगे तो भाई यहाँ से आके आप यार क्लीन ऑडियो कर सकते हो, बैकग्राउंड नॉइज हटा सकते हो। और हाँ, स्टॉक इमेजेस में जाके एआई का यूज जरूर करना। बाकी कलर करेक्शन मिल जाता है और अनगिनत भाई बहुत सारी चीजें, तो मोर डिटेल्स इन डिस्क्रिप्शन। ठीक है दोस्तों यार डब्बा लेके यहाँ पहुंच चुके हैं और ये रहा बर्फीला आइटम। अच्छा यार ये अपना यार graphic card है, बाकी इसका डब्बा इतना फैबुलस नहीं लगता हमें, तो यार मटेरियल से मतलब है। एक और चीज यार, यहाँ पे मेरे पास यार जेब्रोनिक्स वाला भी है, इसका डब्बा थोड़ा फैसिनेटेड है। जेब्रोनिक्स का भी मिल जाता भाई, यही चार जीबी वाला D D R three type but हाँ थोड़ी सी इसकी प्राइस बढ़ जाती है तीन सौ चार सौ रुपए। ये है, मैंने यार क्योंकि आपको वीडियो के लिए दिखाया, सस्ता ही लपेट दिया। अभी ये भी अराउंड भाई थर्टी टू हंड्रेड के आसपास का बाकी देखो बॉक्स पे हमें यार कुछ ज़्यादा चीज़ें नहीं। जी टी सात सौ तीस अपना ये graphic card रहने वाला है। फोर जीबी वी रैम के साथ आता है D D R three memory है, इसलिए ये सस्ता है, समझ रहे हो? वरना यार चार जीबी वाले graphic card और महँगे भी है, टेन फिफ्टी टी ये सब देखा होगा आपने, बट वो सब यार डी डी आर फोर है, समझ रहे हो ना? ये है बेसिक डिफरेंस। बाकी ऑन बॉक्स बात करूँ तो इससे ज़्यादा कुछ खतरनाक नहीं मिलता, H D M I, V G और डिस्प्ले पोर्ट ये सब दिखा रखा है इन्होंने, डी वी आई पोर्ट इसमें मिल जाता है। बाकी बॉक्स ओपन करते हैं। तो इसके लिए भाई आपको PCI express slot X sixteen slot चाहिए, वो बेसिक है भाई। हमने इवन दस हज़ार का नहीं बनाया था पीसी बिल्ड, उसमें ही आज इसको लगाने वाला हूँ, उसमें भी सोचो एक्स सिक्सटीन था, तो मोस्टली चांस है हर पीसी में होता ही है ज़्यादातर। तो ये अपना यार अगर बॉक्स ओपन करे तो सबसे पहले यहाँ पे आ जाता है अपना main unit, yes it's the graphic card. बड़ी अनप्लेजमेंट पैकिंग कर रखी है, ऐसा लग रहा है यार टाइम पास के लिए नहीं होता, पर चलो हमें यार अगेन यूनिट से मतलब ऐसा, तीन साल की वारंटी वारंटी जो भी है। अब ये यार देखो ये अपना जो जीपीयू है ना, देखने में अगेन भाई काफी ज्यादा, इवन हद से ज्यादा मैं बोलूँगा दो जीबी graphic card जो है ना जेब्रोनिक्स वाला उसकी तरह दिखता है, बट अगेन भाई दोनों में जमीन आसमान का अंतर है पूरा। यार दो जीबी एक्स्ट्रा इसमें मेमोरी आपको मिलती है, वी रैम मिलती है, मतलब चार जीबी का। हाँ हो सकता है डिजाइन इतना फैबुलस ना हो, एक फैन मिल जाता है और बेसिक जैसा यार graphic card इतने सस्ते में जैसे मिलते हैं ना उस तरीके का कुछ फील है। तो ये इसकी बेसिकली आप अनबॉक्सिंग बोल सकते हो, इससे ज्यादा कुछ बॉक्स में नहीं है। एक यार वो मिलता है अपने को सी डी वी डी, तो उससे हमें क्या करना। बाकी अगर इंस्टॉलेशन की बात करूँ तो बहुत ही सिंपल है, आपके खातिर भाई इसको मैं दस हजार वाले पीसी में इंस्टॉल कर रहा हूँ, अपने रिसेंट में भी बिल्ड किया था और इवन नेहरू प्लेस से भी कर रखा है। तो अगेन भाई उसके अंदर ज्यादा कुछ ऐसे कॉन्फ़िगरेशन खतरनाक नहीं है, अभी दिखा देंगे। अब उसके अंदर इसको इंस्टॉल करना, अगेन भाई स्लॉट अपने को मिलता ही है एक्स सिक्सटी, बस घुसेड़ो प्लग it and play कर दो, मामला सेट है। तो इस तरीके से भाई इंस्टॉलेशन भी अपने कंप्लीट हो गई है। अब भाई टेस्ट की बारी है, मतलब यहाँ पे गेम्स वेम्स टेस्ट करते हैं, G T five Minecraft the real performance, graphic card का गेम से मतलब है। Let's see. दोस्तों ये अनबॉक्सिंग सीन था। अब देखो Gaming की बात करूं तो सबसे पहले मैं आपको प्रेफर करूंगा, हो सके तो आई बटन वाली वीडियो देख लेना, उससे आपको एक आइडिया पता चल जाएगा। हमने यार दस हजार वाला एक पीसी बिल्ड किया था, उस पर जब गेम्स वेम्स टेस्ट करी तो कितनी गेम्स कैसी चल रही थी। आज उसी पीसी पे भाई ये graphic card install मार दिया है मैंने, और आओ अब आपको उस पर दिखाता हूँ क्या परफॉर्मेंस चल रही है। अगेन अच्छा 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 है भाई, इंप्रूवमेंट है, मजा आया। ठीक है दोस्तों, बॉक्स से हमने निकाल लिया, अनबॉक्सिंग हो गई और यहाँ भाई इंस्टॉलेशन भी कंप्लीट हो चुकी है। राइट नाउ आप देख सकते हो ये अपना यार जीपीयू लगा हुआ है और ये अपना जो सिस्टम आप पीछे देख रहे हो ना, ये दस हजार में हमने बिल्ड किया था। तो अगेन भाई सबका बाय लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन हमारी वेबसाइट से कंप्लीट ये पीसी ले सकते हो, graphic card जो चाहिए है ना वो वाला चीज है, वो आगे बता दूंगा। बाकी देखो राइट नाउ आप देख सकते हो, अब इसमें यार जो प्रोसेसर लगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ऐसे यार कैबिनेट वेबिनेट फुल लाइटिंग के साथ यहाँ आप देख सकते हो हमारे पास स्क्रीन भी आ चुकी है। डिस्प्ले आने में थोड़ा सा टाइम लग गया, लाइक टाइम क्या यार बीच में ये साइड के ना कट आ रहे थे फ्रेम, मतलब ये इतना ही आ रहा था। तो फिर थोड़े टाइम बाद जब ये ड्राइवर वाइवर इंस्टॉल हो गए तो भाई स्क्रीन क्वालिटी बहुत बढ़िया लग रही है। मतलब पहले विदाउट जीपीयू जो हम नहीं चला रहे थे दस हजार का पीसी, वो वाली वीडियो जरूर देखना आई बटन से भाई, आपको एक रेफरेंस मिल जाएगा कैसा वो पीसी चल रहा था। ठीक है, अब ये जीपीयू लगा लिया हमने चार जीबी वाला तो अलग ही चीज़ें चल रही है। स्मूथनेस भी मिल गई है। और एक चीज़ मैं बोलूँगा भाई जीपीयू से यार चीज़ें बदल जाती है। ग्राफिक्स आपने डाल दिए ना प्रीमियर प्रो चला रहा हूँ फोटोशॉप चला रहा हूँ फास्ट थोड़ा लोड चलो फास्ट तो वो तो अगेन यार एसएसडी का काम है बट तब भी एक रहता है ना रेंडरिंग वेंडरिंग थोड़ा सा असर दिखता है। आगे बात करूँ वीडियो क्वालिटी की तो अगेन वो भी मेरे को काफ़ी इंप्रेसिव लगी। लाइक यार, अब आप थोड़ा यार क्वालिटी क्वालिटी मतलब कि एक रहता है ना एक नेचुरल बढ़िया वाली जो फील आ जाता है भाई, वो वाला सीन है मतलब बढ़िया लग रहा है। तो अगेन भाई जीपीयू का जो काम रहता है ग्राफिक्स ग्राफिक्स बेटर कर देना, वो तो इसने बहुत अच्छे से किया। अगेन जब हमने दो जीबी वाला लगाया था, वो भी काफ़ी सही था बट फोर का यार मज़ा ही कुछ और है। स्मूथनेस ही नेक्स्ट लेवल है। बाकी सब्सक्राइब बटन दिख रहा है ना, उसको भी तोड़ो और लाइक को भी। बाकी आओ अब यार टेस्ट वेस्ट करते हैं। देखो मैं इस पे यार दो गेम्स आपकी बेसिकली ट्राई एक अपना हम लोग भाई GTA5 टेस्ट करेंगे और एक अपना आ गई यार Minecraft ये दोनों गेम्स मैंने पहले भी टेस्ट करा था विदाउट जीपीयू तो आप आई बटन से वो वीडियो देखना। जो मैं बता रहा हूँ यार, दस हज़ार का हमने रफली एक टेस्ट करा था ना तो उससे आपको एक आइडिया लग जाएगा। बाकी स्पेक्स दिखा तो यहाँ पे आप देख भी सकते हो लाइक एट जीबी रैम है। अगेन भाई ये डी डी आर थ्री टाइप की मेमोरी है और हमारा जो जीपीयू है ना, ये सस्ता इसलिए है, ये तीन हज़ार का इसलिए मिल गया क्योंकि एक तो ब्रांड भी है और सेकेंडरी भाई डी डी आर थ्री है ये भी। अब आगे बढ़ते हैं तो ये आपकी यार रैम आ गई और ये आप यार यहाँ पे देख सकते हो प्रोसेसर अपना आई फाइव थर्ड जनरेशन है। तो यही यार दस में मेरे हिसाब से बेस्ट यही कॉन्फ़िगरेशन वाला पीसी है, थोड़ा ठीक ठाक मिल जाता है। डिस्प्ले में जाता हूँ तो देख लो, अभी यहाँ पे यार लिखने लग गया है जी, ये देखो यार जी फोर जी टी सात सौ तीस ये हमने जो डाला है, चार जीबी इसमें वी रैम मिलती है जो हम गेम्स वेम्स में बढ़ा के यूज़ कर सकते हैं। ये चीज़ का अलग ही फन है मतलब बाय डिफ़ॉल्ट ये यार दो जीबी रहती है। अगर आप प्रोसेसर लेते हो या फिर हमने दो जीबी वाला लगाया था ना तो दो जीबी थी, ये चार का फन ही अलग है मतलब ग्राफिक्स और, और सुपीरियर कर सकते हो। चलो सबसे पहले मैं यहाँ पे यार जी टी ए फाइव को अनेबल कर देता हूँ, इसमें एक एफ पी एस टेस्ट कर लेते हैं कितने मिल रहे हैं हमें किस सेटिंग पे। ओके दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो जीपीयू चल रहा है, ये दस हज़ार का कंप्यूटर विथ जीपीयू आ जाता है, थोड़ा बहुत पैसे बढ़ जाएंगे जीपीयू का। और यहाँ आप देख सकते हो GTA5 अभी राइट now भाई ये थर्टी एफपीएस मिल रहे हैं, उस समय याद होगा विदाउट जीपीयू हमारे को कम मिल रहे थे, और अब तो भाई जीपीयू वाली बात है। बाकी अगर मैं मूवमेंट करता हूँ तो अगेन भाई ये थर्टी के आसपास ही रहते हैं। अभी मैं ग्राफिक्स की बात करूँ तो भाई ये कोई जो ग्राफिक्स अभी चल रहे हैं ना, बिल्कुल भाई आपके मिड आप समझ सकते हो, मतलब मीडियम सेटिंग्स में यहाँ पे यार one nine two zero into one zero eight zero, ये अपना वो नहीं होता फुल एच डी वाला, उस ग्राफिक्स और उसके एकदम डल वाले ग्राफिक्स होते हैं ना, उनके बीच में गेम खेल रहा हूँ, मतलब एक इंटरमीडिएट आप समझ सकते हो। तो यहाँ जो एफपीएस है अगेन यार ये बढ़ चुके हैं, पहले से काफी है, मतलब ये बीस इक्कीस पच्चीस के आसपास जा रहे हैं। अच्छा अगर ग्राफिक्स अगर मैं कम कर दूं, लाइक जिस ग्राफिक्स पे आप गेम खेल भी पाओ और स्मूथनेस भी आ जाए, स्मूथनेस तो वैसे इस पे काफी थी। अगर देखो यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं, अभी राइट नाउ हम लोग भाई इस पे खेल रहे थे, अगर मैं इसको और कम कर दूंगा तो ये देखो यार ये जो वीडियो मेमोरी है ना, अगर ध्यान से आपको दिखाऊं ये चीज, ये देखो हमें चार जीबी मिल रही है graphic card के साथ, ये कम होएगी उतना ज़्यादा स्मूथनेस होगा, वही वाली बात है, बढ़ाओगे तो वो लोड आएगा ना। तो यहाँ देखो मैं इसको कम कर देता हूँ। अब ये जो ये सेटिंग है वन टू ये वाला, इस पे तो भाई एकदम धुआंधार चलेगी, ये अपना आप सेवन ट्वेंटी के आसपास मान सकते हो। अगेन अपने यार थोड़े से एफपीएस बढ़ गए हैं, अब आप देख सकते हो सत्ताईस और ये तीस भी टच कर जाएगा बहुत आराम से, मतलब पहले से और बेटर हो गए हैं, देख रहे हो। और ग्राफिक्स ऐसे हैं कि भाई आप खेल सकते हो, ऐसी बात नहीं है बिल्कुल अनप्लेबल, बहुत अच्छे लग रहे हैं। मतलब अगर आप खुद की आंखों से देखो, वैसे कैमरे में तो और ठीक ही लगते हैं, बट वैसे भी अगर रियलाइज करो तो ये सही आ रहे हैं, मतलब काफी है, थी इसके आसपास पहुंच गए हैं। अब इसको मैं बिल्कुल अगर नल कर दूं, मैं इसको कम कर देता हूं बिल्कुल जितना एकदम लो हो सके, तो ये वाला लो है भाई एट हंड्रेड इंटू, ये सबसे लो है। तो इस पे भी गेम आप खेल सकते हो, वही ग्राफिक्स बहुत कम हो जाते हैं, एफपीएस बहुत बढ़ जाते हैं। मतलब गेम देख रहे हो अभी भी ठीक ठाक चल रही है, बस अब बहुत ब्लरी ब्लरी हो गया है, पर पचास के आसपास हमें एफपीएस मिल रहे हैं। ये बात है भाई जीपीयू की, ये जीपीयू ही कर सकता है, मतलब एफपीएस बढ़ गए हैं। मतलब यही गेम हम लोग जब उस पर खेल रहे थे विदाउट जीपीयू, तो यही जो अभी आप सिक्सटी एफपीएस देख रहे हो राइट now, ये वहां पे थे भाई पच्चीस के आसपास, सोच सकते हो। तो कुछ पैसे खर्च करके वही तीन हजार, तीन हजार पांच सौ हम थोड़े बेटर ग्राफिक्स में जाया जा सकता है। देख ही रहे हो आपके सामने। अच्छा अगर मैं इसको फुल एचडी कर दूं, जो लोग का बहुत मोस्ट प्रेफरेबल रहता है, लोग पसंद करते हैं, उस पर भी देख लेते हैं। तो ये तो सबसे कम हो गया, और ये अगर मैं बढ़ा दूं तो ये सबसे ज्यादा इस समय रहेगा one nine two zero into one zero, it full H D. तो इस पर खेलते हैं। बाकी सेटिंग्स मैंने नहीं चेंज करी है भाई, सिर्फ ग्राफिक्स इससे भी बहुत सुपीरियर हो गए। टेक्सचर वेक्सचर बढ़ाऊंगा तब तो बैंड बच जाएगी, समझ रहे हो ना। तो अब देखो यार, अब एफपीएस बिल्कुल यार अब तो कम हो ही जाएंगे, सीधी सी बात है, आप फुल एचडी पे चलाना चाह रहे हो। बट हाँ अगेन ये जितने एफपीएस दिखा रहा है ये भी ठीक है, बट गेम अब आपको थोड़ी चॉपी और लॉबी टाइप की लगेगी, समझ गए ना, थोड़ी सी, बट वही है तीस पच्चीस के आसपास एफपीएस आ रहे हैं फुल एचडी पे, ठीक है। मतलब graphic card अपना काम बहुत बढ़िया से कर रहा है। दो जीबी से तो बहुत ही बेस्ट है, मतलब दो जीबी वाला कुछ नहीं था, वो तो लेना बिल्कुल फायदेमंद नहीं था, पर ये वर्थ है भाई, देख रहे हो ना चीजें चल रही है। चलो हम एक बार Minecraft भी दिखा देते हैं आपको। ठीक है दोस्तों, Minecraft में आ गए हैं। ये बहुत मैंने एकदम आप बोल सकते हो बेहतरीन ही ग्राफिक्स पे चलाया, इसी पे मैं भी खेलता हूँ, मतलब ठीक है ये ग्राफिक्स ठीक है। और यहाँ तो एफपीएस की बाढ़ लगी पड़ी है, मतलब एक सौ चालीस, एक सौ पचास <laughs> एकदम भाई। आज मैंने लॉक खोल दिया, वरना वरना सिक्सटी पे रह जाता है ना वीसिंग। पर मैं एक चीज़ नोटिस कर रहा हूँ भाई, एफपीएस ज़्यादा दिखा रहा है, पर ये देख रहे हो फ्रेम बफर ये कहीं कहीं पे, ये हीटिंग इशू भी हो सकता है या फिर यार और कुछ भी चीज़ें हो सकती है, बट ये कभी कदार ही होता है। वैसे नॉर्मल यार सौ के ऊपर एफपीएस दिखा रहा है, मतलब एफपीएस काउंटर तो बिल्कुल जो है मामला वो दिखा रहा है, बट कहीं कहीं पे फ्रेम ड्रॉप मतलब होता नहीं है कहीं छोटा मोटा लैग वैसा है। बट आप दोस्तों के साथ खेलो धुआं उड़ा दोगे भाई, ये तो भाई बहुत ही बढ़िया चल रही है, कोई दिक्कत ही नहीं है। फोर जी बी का भी अपना ही फन है। इवन ये तो डी डी आर थ्री है, डी डी आर फोर महंगी आती है graphic card लाइक सात आठ हज़ार के, वो तो और बेस्ट है। बाकी दोस्तों ये कंप्लीटली यार ओवरऑल सीन था। अगेन भाई पीसी अच्छा लगा ना, मतलब हाँ भाई देखो जो दो मैं एकदम क्लियर कट बताऊं, दो जीबी वाला जो था अपना जेब्रोनिक्स वाला ठीक था, वो अपनी जगह पे ओके ओके रिपोर्ट के साथ था, बट इतना भी उसने कुछ हिलाया नहीं था। इसके साथ ये चीज़ देखी मैंने, गेम्स थोड़ी एफपीएस बढ़ गए, ग्राफिक अच्छे हैं, और जो डिस्प्ले थी ना वो भी थोड़ी और बेहतरीन लग रही थी। तो अगेन भाई चार जीबी का लेना का फायदेमंद रहा मेरे हिसाब से, डील अच्छी थी। अब बात करता हूँ इसको परचेज वर्चेज कैसे कर सकते हो, या तो भाई इसको आप दस हजार वाले पीसी के साथ हमारा ले सकते हो अगेन, और सेकंड ऑप्शन है या ये graphic card ले लो। अब इस graphic card की प्राइसिंग भाई आपको थर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास मिल जाएगी, और ऑफलाइन की मैं बता रहा हूँ आपको, ऑनलाइन तो थोड़ा महंगा ही होता है, और जेब्रोनिक्स वाला मॉडल सौ दो सौ रुपये महंगा हो रहता है, ये सीन है। अब परचेज की बात करूँ तो देखो हमारी वैसे तो वेबसाइट रेडी होने में थोड़ा टाइम लग रहा है क्योंकि जीएसटी ये सब चीजें रहती है, बट जैसे हो जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा अगर आप इनकेस फ्यूचर में देख रहे हो तब के लिए। बट हाँ अगर राइट now आप खरीदना चाहते हो कोई दिक्कत नहीं भाई, इंस्टाग्राम पे आ जाओ, मैसेज डाल देना मेरे पे, और हो सके तो कोई पोस्ट वोस्ट पे यार मैसेज कर देना डीएम कर दिया पीसी वाला तो वहाँ से फिर हम यार शिप विप करा के आपको पहुँचा देंगे। ये सीन है अभी का, ठीक है? तो परचेस करना आप पे ऊपर डिपेंड करता है बट हाँ मेरे हिसाब से यार graphic card थोड़ा ठीक था यार। अब वही है कि आप बोलोगे तो चार जीबी वाला डी डी आर फोर भी ट्राई करेंगे। बाकी चलो यार इस वीडियो में इतना ही, वो तो प्रॉपर Gaming ही हो जाएगी, है ना? बाकी चलो इस वीडियो में इतना ही, अगर पसंद आई हो तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए, शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।